मैं भारत को भारती अताकी माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ उस काम में लगा हूँ कि ये आप अंग्रेजियत से बाहर निकलें इसके लिए बहुत जरूरी है कि टेलिविजन कम से कम देखे क्योंकि ये टेलिविजन है ये रौज आपको उल्टी, उल्टी बातों सिछाता है मैं सिछारू हूँ कॉलेट मत खरीदे निकलेट मत खरीदे ये तेलिविजन रोज कहेगा कॉलेटी खरीद?, और दिन ने पचास बार कहेगा, सोब आरका विदेशी कमपनी का माल मत ख़़ी हो ताली वीजन रोज दिन में 50-100 बार कहेगा कि यह इखरीद है और यह जिसको आप टैली विजन कहते हैं उसको मैं इडियक बाक्स कहता है एक उधारन देख्यें प्रेशन क्या कि करते हैं कि वे driver के भानि uncheck Caesar में बेटी और कंपलों क्या है तिनका दिप्गा हम अब आप पाहिए तिनके डिप्गा के भी बेटावेटी हो सकते हैं कि हैंग्रेट परसंट इडियोसिटी कि चाह दिखाता है टेलिवीजन लाइफ बाय है जहां तंदुरुस्ती है वहां अब आप बताईए को तंदुरुस्ती लाइफ बाय से आती है तो भोजन क्यों करते हैं आज से भोजन करना छोड़िये और एक एक लाइफ बाय खरीब ल चाह इडियोसिटी दिखाते हैं कि एक फुटबॉल खिलारी है जो बिना लाइफ बोई लगाके फुटबॉल खेलने जाता है तो गिर पड़ता है फिर लाइफ बोई लगाके जो फुटबॉल खेलने जाता है तो बिना बोल मारे वापस नहीं लौटता है तो मैं सोचता कि लाइज वो लगा कि यह अच्छा खिलारी कोई हो सकता है तो इन सब खिलारी को ओलंडिक में बेजना चाहिए क्योंकि हिंदुस्तान की फुटबॉल की टीम जो ओलंडिक में जाती है तो क्वालीफाइंग राहन में बाहर हो जाती है उस दिन मैं सोचता हूँ कि हिंदुस्तान की सरकार ने एक एक खिलारी को लाइज वो का एक एक पैकट दिया होता है तो दस बारे दाब तक नीभूज फेर लेथी है और अपनी सहेली से कहती है कैसे कों इनकी सांस में बड़ो तो आएगी तो पर नीचे लाइन लिखते हैं दूरियां नजबी किया बनी जानते हैं इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि दो पती-पत्मी अगर कॉल गेट नहीं करेंगे तो दूर दूर रहेंगे कॉल गेट करेंगे तो भी नजदी काएंगे अब आप बताईए बारतिय संस्कृति में कहते हैं कि पती-पत्मी का रिष्टा परस पर प्रेम परस पर विश्वास पर सद्भाव को टिका होता है अब यह इडियाट बाक्स का रहा है नहीं कॉल गेट पेस्ट पर टिका हुआ इसलिए यह इडियाट बाक्स है और यह इडियाट बाक्स क्यों है अभी आपने कहा तो उन्हें याद आ गया एक विध्यापन आता है टेलिविजन पर घर की बड़े शान परोसी की जने जान जलाने में पता है कैसे बला उसकी कमीज मेरी कमीज से सफेद कैसे हमारी पूरी जिन्दगी इसी में घंचक्कर हो गई कि बला उसकी कमीज मेरी कमीज से सफेद कैसे गया हो गया बनता धार भारती इसमस्क्रटी इसलिए मैं कहता हूँ कि ये टेलिविजन देखना कम से कम करिये और इसलिए भी कि ये जो टेलिविजन है ये हमारे देश में ना सिर्फ इडियोसिती फैला रहा है बलकि भारत सरकार ने जब से ये जी टीवी, सी एनेन, एटीएन, स्टार टीवी, प्राइम स्टार, प्राइम स्टार, प्राइम स्पोर्स, तमाम गिदेशी कम्पनियों को खुली छूट दे दिया हिंदुस्तान में, वो दिखा क्या रहे हैं? आपके बच्चों को वो सब जो नहीं देखना चाहिए. आपके बच्चे बैखते हैं, एक एन पर रात दिन गाने सुनते हैं, क्या गाने सुनाते हैं? चोली के पीछे क्या है? चीज बड़ी है मस्त मस्त. अब आप बताईए कि आपका तीन साल का बच्चा, चार साल की बेटी, ताक साल के बच्चे रो जो सुनते हैं, वही करते हैं. तो रात दिन आपके बच्चे अगर ऐसे ही गंदे गंदे घीट सुनेंगे, ऐसे ही गंदे गंदे सीरियल देखेंगे. जब आप बताईए तो सही कि टेलिवीजन के सीरियल कैसे हैं? कोई कहता है कि एक सीरियल आता है शान्ती, कोई कहता है आ आता है स्लाविमान कोई कहता है आता बनेगी अपनी बार इन सब में चाह दिखाते हैं हर एक सीरियल में एक ही थीम है एक्स्ट्रा मेरिटल रिलेशन्स क्या भी खार है शादी को पहले बच्चे पाज़े हो गए और शादी क्या कर रहा है एक बार एक से दूसरे बार दूसरे से तीसरे बार तीसरे से चोथे बार चोथे से माने ऐसे बदलते हैं जैसे कमीच बदलते हैं यह यौरप में तो हो सकता हिंदुस्तान में यह नहीं चलता और आपके बच्चे अगर यही सब देखेंगे कभी-कभी तो मैं डर पैदा करता हूं आप ज़रा सोचिए कि हम पा आपके बच्चे भी वैसे ही हो गये तो आप सिर्फ पीटेंगे एक दिन अपनlaw क्यों जानते हैं क्यों उसका एक कारन है जो बच्चे बोते हैं यजब सीखते हैं किसी चीज को तो उसकी एक खास तरे की प्रक्रिया हوتा हूंब क्या होती है खोट उदारन में अक्सर देता हूं मात्मा गांदी का मात्मा गांदी जब छोटो थे बच्पन में मोगंदास करमचन गांदी थे तो एक दिन वो हरिश्चंदर का नाटक देखने गई हरिश्चंदर का नाटक देखने से तहले उनकी माने उनको हरिश्चंदर की कहानी सुनाई एक बार नहीं कई बार तो एक दिन उनके गाउं में पोल बंदर में हरिश्चंदर का नातक दिखाने वाली कंपनी आई तो इस नातक कंपनी ने हरिश्चंदर का नातक दिखाया गांदी जी वो नाटक देखकर लोटे तो अपनी माँ के सामय उन्होंने दो संकल्प लिए कि आज के बाद कभी जूट नहीं बोलूँगा और आज के बाद कभी भी हिंसा नहीं करूँगा आज इवन अहिंसा और सत्य के रास्ते पर चलूँगा हर इस शंग्र की कहानी और नाटक बेखकर मोहंदास करमचंद गांदी नाम का बालत महात्मा गांदी हो गया तो जड़ा सोचिए कि शान्ती और स्वाग्मा